क्या होता है अकसर कि यदि मान लीजिए आपके यहां का कोई SDM है तैसिलदार है SHO है आप एक बिलकुल नॉर्मल आम इंसान हैं आपके आपके गाउं में प्रधान से थुरा लडाई जंगडा हो गया या मन मिटा हो गया या मान लीजिए आप प्रधान के खिलाब से कायद कर आम आदमी यदि प्रधान से यदि किसी प्रतिष्टिद व्यक्ति से यदि किसी पैसा वाले व्यक्ति से उलज गया और वो दोनों लोग SDM SHO तैसिलदार के पास पहुंचे तो वो अधिकारी उस आम आदमी की पच्छ नहीं लेते बलकि उस प्रतिष्टिद व्यक्ति या प्रधान है या जो पैसे वाला है या जिसकी पॉलिटी से अच्छी पैचान है उसको ज्यादा मैत देते उसकी ही एक तरफा कारवाई करते जो कि बहुत गलत है और इसी कारण से यह जो कानपुर की गटना हुई है इसी कारण से हुई है वो बड़ी गटना हुई है अधिक तरी यह देखा जाता है कि जब दो पच्छे होते हो उनमें जो छोटा पच्छे होता है जो आम आदमी होता है वो हमेशा उसे न्याय नहीं मिलता है उसके साथ अन्याय होता है तो धन्यवाद